एक आउशदी के बारे में बागबट जी कहते हैं और भी महत्तु की है दाल चीनी दाल चीनी के बारे में बागबट जी कह रहे हैं कि वायू के जितने भी प्रकोप हैं जैसे दमा अस्थमा ये वायू की बीमारिया अस्थमा दमा वात की बीमारिया वायू की तो इनको खतम करने में या समाप्त करने में या इन वीमारियों को ठीक करने में बड़ी मदद करता है दाल चीनी और दाल चीनी के बारे में बागबट जी कहते हैं कि ये दमा अस्थमा इनको तो खतम करेगा ही बात के सब रोगों को खतम करेगा कफ के रोगों को भी खतम करता है कफ के रोग आप समझते हैं खासी है सरदी है जुकाम है मोटापा है वजन बढ़ना ये सब कफ क तो इन में भी दमा जैसी बीमारियों जितना असर है दमा पे उतना ही इस पर भी है कफ के तो दालचीनी का भी उपयोग आप कर सकते हैं आपकी बीमारी के हिसाब से दालचीनी आप सब जानते हैं आसानी से आपको पहचान में भी आती है बस उसका उपयोग करते समय ध्यान र वो उतना उपयोग नहीं आता जितना पाउडर करके वो उपयोग में आता है और दालचीनी के बारे में बागवटी जी कहते हैं कि इसको अगर उपयोग कर रहे हैं तो आप गुड के साथ इसको खूब घिसिये रगड ये ऐसे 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 खूब अच्छे से गुड मिले फिर खाईए फिर पीछे से थोड़ा गरम पानी पीजिये अदबुत परिणाम और अगर आप शहद ले सकते हैं तो शहद के साथ तो इसका मर्दन मर्दन एक शब्द उन्हों ने इस्तेमाल किया मर्दन माने गिसना रगड न तो वो कहते हैं कि खूब रगड करके मर्दन करके पानी पीजिये तो आपके शरीर के कम से कम तो पचास रोग ये अकेला दालचीनी खतम कर देगा कम से कम पचास कफ के रोग और वात के रोग